Hello friends, welcome to Samadhan education. ANM भर्ती को लेकर क्या अपडेट है इसके बारे में जानेंगे। एएनएम भर्ती को लेकर कई केस चल रहे हैं। आरक्षण को लेकर, कट ऑफ से ज़्यादा अंक को लेकर, 380 सीटों को लेकर तो कई केस चल रहे हैं। कल कोर्ट में केस लगा था, ये केस आरक्षण को लेकर किया गया है, लेकिन केस की सुनवाई नहीं हो पा रही है। नेक्स्ट डेट दी गई है थर्ड नवंबर, लेकिन डेट फिक्स नहीं है। कट ऑफ से ज़्यादा नंबर को लेकर जो केस किया गया है उसकी सुनवाई 21 नवंबर को होनी है, लेकिन इसकी भी डेट फिक्स नहीं है। 380 सीटों को लेकर जो केस किया गया है उसकी सुनवाई 17 नवंबर को होनी है, इसकी डेट फिक्स है और इसकी सुनवाई 17 नवंबर को होगी। आज 1 नवंबर को भी आरक्षण को लेकर कोर्ट में केस लगा था। तो देखिए इसको देख लेते हैं। आरक्षण को लेकर 31 अक्टूबर को केस की सुनवाई होनी थी, लेकिन सुनवाई नहीं हो सकी। अगली डेट दी गई है, देखिए थर्ड नवंबर, लेकिन डेट फिक्स नहीं है। इसको देखिए, कट ऑफ से ज़्यादा नंबर को लेकर इस केस की सुनवाई 21 नवंबर को होनी है और 380 सीटों को लेकर जो केस किया गया है उसकी सुनवाई 17 नवंबर को होनी है। इसको देखिए, आज भी एक केस की सुनवाई होनी है, ये भी मैटर आरक्षण को लेकर है। तो इसे आप पूरी तरह टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन कोर्ट केस की वजह से इस भर्ती पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जितनी महिलाएं सिलेक्टेड हैं सभी को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। इस भर्ती को लेकर अफवाह भी फैल रही है कि इस भर्ती की ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगी, जबकि ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि इस भर्ती पर किसी भी प्रकार की रोक नहीं लगी है, इस भर्ती पर स्टे नहीं हुआ है, इसलिए आदेश आने के बाद जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। जिस दिन हमारे मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी के पास टाइम होगा उसी दिन नियुक्ति पत्र वितरित किए जाएंगे। 5 नवंबर को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे, ये बात भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जबकि अभी नियुक्ति पत्र वितरण समारोह के लिए डेट फाइनल नहीं हुई है। अभी ऐसा कुछ नहीं है कि 5 नवंबर को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे, क्योंकि अभी डेट फाइनल नहीं हुई है। डेट फाइनल होने के बाद आपको सूचित कर दिया जाएगा, लेकिन अभी डेट फाइनल नहीं हुई है। ये फेक न्यूज है कि 5 नवंबर को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे, क्योंकि अभी नियुक्ति पत्र नहीं दिए जाएंगे, क्योंकि अभी फाइल विभाग नहीं भेजी गई है। जब तक फाइल विभाग नहीं जाएगी तो नियुक्ति पत्र आपको कैसे मिल जाएंगे। इसलिए आप सभी अभ्यर्थी अफवाह में ना आए, कोई भी अपडेट मिलेगी तो जल्द आपको सूचित किया जाएगा। इसी प्रकार की जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।